हेलो गाईज यह है वाई जी लो और आज हम पढ़ेंगे ओफेंस अगेंस प्रॉपर्टी जैसा कि आप देख रहो सेक्शन 378 से लेके 462 इतने धेर सारे सेक्शन अपने इसमें पढ़ेंगे नहीं अपने इसमें सिर्फ क्लासिफिकेशन दिखेंगे तो ये वीडियो में मैं आपको याद करना सिखाऊंगा और आपको एकदम conceptual clarity वे हो जाएगी offenses अगेंस प्रॉपर्टी में क्योंकि breach of trust, criminal misappropriation, extortion, robbery, decoity ये क्या confusing हो जाता है बहुत सारा उस पे पंकत सर ने पढ़ाया है उस वीडियो का description में मैं आपको link देदूँगा आपको वो देखना है तो वो देख लीजिए लेकिन वो वीडियो काफी लंबा है मैं उसको एकदम short में पढ़ानी की try करूँगा तो चलिए शुरू करते हैं तो guys offenses against property government divide करें न तो ये division हो सकता है theft, extortion, robbery and equity, criminal misappropriation, criminal breach of trust, cheating, mischief और criminal trespass अब इसमें आप देख रहे हो पूरा section wise ये arranged है 382 तक फिर 383 से 402 तक फिर 404, 405, 6, 7, 8, 9 लेकिन इसके बाद यहाँ पे एक gap है 410 से 414 गा और फिर यहाँ पे एक gap है वो gap है 421 से 424 तक का तो ये जो दोनो gap हैं ये है stolen property और fraudulent deeds and disposition of property ये दोनों जो topics हैं इसको अपन classification में नहीं डाल पारे क्योंकि sense नहीं बन रहा है इन दोनों का लेकिन ये जो 7 categories हैं इनको हम एक classify कर सकते हैं एक chart में proper अपन इसको बना सकते हैं उससे explanation भी बहुत easy हो जाएगी अब जैसे theft, extortion, robbery ये सारे जो offences है ना इसमें हमें 6 वीडियो और बनाऊँगा एक theft का बनेगा, एक इसका बनेगा, तीन और चार का साथ में बन जाएगा, फिर 5, 6, 7 तो ये दोनों का एक वीडियो और बाकी सब का एक एक वीडियो तो टोटल 6 वीडियो और बनेगे वो मैं description में link कर दूँगा आप देख लेना, उसमें detail में हम deal करेंगे, theft वगेरा, case law, case law के साथ और इसमें सिर्फ हम classify करेंगे और conceptual समझेंगे कि ये offences में actually difference क्या है तो चलिए देखते हैं इनमें difference क्या है तो guys, offences against property को अगर अपन major major divide करें तो दो category में divide कर सकते हैं सबसे पहले पहला division दो category में होगा, वो division होगा interference in property as right और affecting physical state of property interference in property as right में क्या होगा, जैसे मालो एक बंदा है A और इसके पास property है, ये इसकी property है, ये इस land को पूरे को own करता है ठीक है, अब इसमें अगर B बंदा आके घुश जाए और फिर निकल जाए तो इस property को कोई फरक नहीं पड़ा, समझे, मतलब कोई फरक नहीं पड़ा इसकी property में ना कुछ इसकी value कम हुई, ना इसके हाथ से गई, ना कुछ गई लेकिन ये जो अंदर घुश के भाहर निकलाना, ये इसका जो property का right है ये affect कर रहा है एका right है कि उसकी property में कोई नहीं गुसे, बी ने वो right affect करा है तो अगर इस category में पने offense मानेंगे तो सिर्फ एक offense है, criminal trespass ये जो गुसना निकलना और interference in property right है ये criminal trespass होता है ये दियावा है section 441 से 462 के बीच में criminal trespass के अलावा जो सारे offense है ना, वो सारे आते है affecting physical state of property की category में तो अगर affecting physical state of property को अब वापस divide करें तो वो divide होगी दो में destroying or damaging ये dishonestly obtaining अब ये ए बंदा है, इसके पास कोई property है, इसके पास एक ring है, ठीक है अब ये ring को अगर B बंदा आके आग लगा देता है, या फेक देता है, जला देता है, कुछ भी कर देता है मतलब इसकी value या तो कम हो जाती है, damage हो जाती है, या वो property पूरी ही destroy हो जाती है तो ये एक category होगी और वरना दूसरी property की A के पास मानलो ring है और B आके किसी भी तरीके से उसको ले लेता है ring को, मतलब B को कुछ फाइदा हुआ है जो first वाली category है, destroying and damaging इसमें B को कोई फाइदा नहीं हो, property destroy A का नुकसान है, लेकिन B का फाइदा नहीं है dishonestly obtaining में A का नुकसान भी है और B का फाइदा भी है तो ये दो categories में हम divide करेंगे तो destroying and damaging जो होती है उसको बोलते है mischief mischief आती है section 425 से 440 में और बाकी के जो सारे offense है ना, वो आ जाएंगे dishonestly obtaining में समझ रहे हैं, पहले अपन ने divide किया तो criminal trespass में divide हुआ और बाकी सारे offenses, फिर बाकी सारे offenses को आपस divide किया और mensaria after obtaining property, mensaria before obtaining property और इसका क्या मतलब है after obtaining property मतलब जैसे आप crime करते हो, तो crime में अपन ने क्या देखा था एक तो mensaria होता है, plus actus reas होता है mensaria मतलब intention to commit crime और actus reas जो act करी crime commit करने के लिए अब जो एक category है ना, mensaria before obtaining property इसका मतलब intention to take property ठीक है, property का जो crime, property related जो crime करना था, उसका जो intention है वो property हाथ में आने से पहले ही था, यही वाली situation ले लो A के पास ring है, B को ring चाहिए, तो B ने अगर पहले ही सोच रखा है ना, मेरे को A से ring लेनी है, कोई offense करके, dishonestly, fraudantly, by fear, by fraud कैसे भी लेनी है तो वो इस category में आएगा, mensaria उसके पास पहले से था, property लेने से पहले और जो second category है, mensaria after obtaining property, इसमें यही वाली example A के पास ring है, B को ring लेनी है, और लेकिन पहले नहीं लेनी थी B का को intention नहीं था, ring चुराने का, लेकिन A ने B को बुला कि भाई मेरे ring तू समाल के रख ले, और B के पास जब ring हाथ में आगई, position में आगई उसके बाद B के दिमाग में आएगी, यार मैं तो इसको चुरा सकता हूँ तो वो इस category में आएगा, तो दो category कोन कोन सी होगई, mensria जिसमें पहले ही था, property हाथ में आने से पहले ही अपने पास था intention कि हमको यह property चाहिए, किसी तरीके से भी, और दूसरी category की property हाथ में आने के बाद mensria आया, तो अपने जो criminal trespass और mischief के लवा जो सारे offense बचे हैं, वो इन इस category की बात करता है, mensria before obtaining property, मतलब intention property हाथ में आने से पहले ही था property लेने का, अब वही वाला example A है, A के पास कुछ property है, XYZ कुछ भी property है, अब B है, B के पास mensria है, B को ने सोच रखा है पहले से ही कि मेरे को यह property हतियानी है, बाइक कैसे भी, कोई भी तरीके से, तो इस category में offense आ without consent मतलब A की consent लिये बिना ही इसने property हतिया ली, मतलब A को पता ही नहीं पड़ा, consent consent कुछ A ने दी नहीं और property हतिया ली, तो ये तो होगा theft, मतलब चोरी, ये चोरी कर ली, A को बिना बता है चुप चाप, लेकिन ऐसा भी हो सकता है, A की consent हो, लेकिन वो consent polluted consent होगी, polluted consent प्रियल वाली consent हो जाती, जो valid consent है, तो वो offense थोड़ी ना होता, तो polluted consent होगी, polluted consent दो तरही के होती है, by fear, डर से कोई consent दे दे, या by fraud, fraud से consent दे दे, अब by fear के जो consent के crime हैं, वो है extortion, robbery और decoity, extortion और robbery और decoity ये तीनों अलग-अलग है, extortion में क्या होता है, extortion में आप सामने वाले को बोलो कि तू मेरे को ये property दे, वरना मैं अकबार में तेरे खिलाफ fake news छाप दूँगा, तरी image खराब कर दूँगा, तो कोई physical harm नहीं हो रहा, ठीक है, या physical harm हो रहा तो बहुत छोटा physical harm हो रहा है, या फिर immediate physical harm नहीं है, अभी के अभी नहीं है, बाद में कभी future में हाम है, तो वह extortion में आएगा, अगर immediate physical harm है ना कि death भी हो सकती है, बहुत ही grave immediate harm है, तो वह robbery होईगी, ये अपन robbery extortion decoity वाले वीडियो में detail में deal करेंगे, लेकिन by fear इस वीडियो में इतना समझोगी, by fear अगर consent दिये तो extortion robbery decoity होईगी, और by fraud अगर consent दिये तो उसे cheating, तो cheating क्या होती है, cheating ऐसे कि मानलो मेरे को मेरा समान बेचना है, और मैं गहुं बेच रहा हूँ, मैं किसी को लाके एकदम high grade quality का एकदम गहुं का sample दिखाता हूँ, उठी में कि देखो ऐसा गहुं है, लेकिन मेरा असली का गहुं वो सड़ावा एकदम गटिया गहुं है, और वो sample देखके सोचे कि यह भाई यह तो बहुत सगी गहुं है, सस्ते में दरहा में ले लेता हूँ, बोरी, चार-पांच बोरी मेरे से खरीद ले, और उसके बाद उसको पता बड़े कि यह तो सारा बेकार है, तो cheating से by fraud, ठीक है, consent तो दीती, उसने पैसे दिये, property लेने क के बाद आया, समझ गए, A के पास property है, B को A की property चाहिए, A ने अपनी property, B को दे दी, खुद से दी, कि भाई B property रख, उसके बाद B के दिमाग में आया कि अरे मैं property अपने पास ही रख लेता हूँ, देता ही नहीं हूँ वापस, या आगे supply करनी है तो आगे supply नहीं करता हूँ ठीक है, जैसे मान लो A को property है कुछ, ये इसके पास कोई किताब है, ठीक है, ये book इसको courier करनी है कहीं पे, इसने courier agent B उसको दी, और B ने आगे courier ही नहीं करी, खुद के लिए रख ली, तो वो इस category में offense आएगा, इसमें दो offense होते हैं, criminal misappropriation और criminal breach of trust, ठीक है, criminal misappropriation और criminal breach of trust में major major difference क्या है, criminal misappropriation में natural course of order में property आती है सामने आले के पास, जैसे मैंने courier वाले example दिया, एक को courier करनी ही, तो courier के लिए natural ही वो courier company को देगा, तो natural course of business में, या फिर मेरे पास motorcycle है, मेरे पास royal infield है, वो में royal infield की showroom पे देता हूँ कि भाई, मेरी service कर देना bike की, लेकिन वो bike खुद से रख लेते हैं, देते ही नहीं मुझे वापस, ठीक है, तो वो criminal misappropriation, criminal breach of trust में, मैं मेरी property normal course of business में नहीं दे रहा, मैं उसको कोई अपने मतलब trust के basis पे दे रहा हूँ, कि हाँ तू ये एक second के लिए रख ले, जैसे मानलो एक case था इसमें, वो अपन इस वीडियो मे डिसकस करेंगे, उसके facts ऐसे थे, कि एक औरत थी, उसने अपने टिकेट दी सामने वाले बंदे को चेक करने के लिए, कि भाई ये टिकेट चेक करके बतादो मेरी सही है कि बेटा अनपड़ थी वो औरत, बहुत पुराना की ऐसे, तो सामने वाले बंदे ने देखा कि अरे में टिकेट आई नहीं थी न, तब तक उसका को intention नहीं था, property अप्टेन करने का उसको पता भी नहींथा कि मेरे पास property आने वाली है, तो उसका जो intention है न मिंस रिया, वो property अप्टेइन करने के बाद आया, तो गाईज, ये है पूरा का पूरा सारे offenses का categorization, तो एक बार पे दो काटेगरी में अपने डिवाई गया पहली काटेगरी जिसमें इंटरफियरेंस च्पाफ डूसरी काटेगरी जिसमें फिजिकल स्टेट औफ प्रॉपर्टी एफट हो रही है एक के a category होगी जिसमें कोई दूसरा वाला प्रापर्टी अप्टेइन कर रहा है तो जो डिस्ट्रॉइड वाली यह डैमेज वाली काटेगरी वो मिश्चिफ वो सारे ओफिंस मिश्चिफ में आएंगे और जिसमें दूसरा वाला obtain कर रहा है सामने वाले को कोई wrongful gain हो रहा है ठीक है इसमें तो सर्फ wrongful loss है जो victim है उसको इसमें सामने वाली party को wrongful gain भी है तो इसको अपने वापस दो में divide करेंगे इसको दो में divide करेंगे तो एक में intention intention property हाथ में आने के बाद आया intention to obtain property after getting property in possession x जो मैंसरिया था वह बाद में आया वह है criminal misappropriation or Metro Breach of Trust और मैंसरिया अगर पहले ही था प्रोपर्टी हाथ में आने से पहले ही intention था मेरा property लेने का तो वह दो कैटेगरी में divide होगा एक जिसमें consent ही नहीं थी और एक जिसमें polluted consent थी जिसमें consent ही नहीं थी वो हो जाएगा theft जो polluted consent होगी वो consent के basis में दो में divide हो जाएगा या तो consent fear के basis पे थी जो कि extortion robbery and equity होगा या consent fraud के basis पे थी जो कि cheating होगा अब guys इससे ना इससे एक फाइदा बताओं क्या होगा यह जो अपने पूरा flow chart पढ़ाना इस flow chart में अगर अपन ढंक से इसको समझ जाते हैं ढंक से अगर आप समझ गए हो जो मेरे साब से समझ गए होगे तो आप इसको हर offense को आप बहुत easily समझ भी जाओगे सिर्फ इनको categorize करने के लिए नहीं इनकी conceptual clarity के लिए भी अब जैसे cheating है ठीक है तो cheating में वो सारे essentials होगे cheating में consent है fraud से consent है property polluted consent से ली गई है फिर जो intention था property को लेने का वो property possession में आने से पहले ही था फिर property dishonestly obtained की गई है और property का physical state effect हो रहा है तो यह सारी चीज़े इसमें बैठेंगी अगर criminal misappropriation हुआ है तो intention जो property लेने का था वो property हाथ में आने के बाद आया है property dishonestly obtained हुई है property की physical state effect हुई है तो ऐसे अपन definition भी एक तरह से हर offense की basic समझ गए है इनको बन detail में भी ingredients के साथ आगे videos में पढ़ेंगे description में आपको videos मिल जाएंगे सारे के सारे जैसे जैसे में बना दूँगा hopefully ये video upload करने के 4-5 दिन के अंदर ही में पूरा cover कर दूँगा तो जब तक आप देखोगे most probably आपको description में link मिल जाएगा तो guys अगर आपको ये categorization अच्छा लगा तो आप सबसे पहले तो नीचे जाके पंकज विधी प्रवा करके जो channel है जो original video था जिससे मेरे को ये पूरा idea मिला वो like करो क्योंकि वो deserve करते हैं एक like और मेरा video भी like कर दो यार अगर आपको explanation अच्छा लगा तो और subscribe मार दो और बा झाल